परिचय। छात्रों, इन संख्याओं को देखो। क्या आप जानते हैं कि इन संख्याओं को हम क्या कहते हैं? हाँ, ये वास्तविक संख्याएँ हैं। सर, क्या एक अपरिमेय संख्या भी वास्तविक संख्या होती है? हाँ, अपरिमेय संख्याएँ भी वास्तविक संख्याएँ होती हैं। कोई भी परिमेय या अपरिमेय संख्या वास्तविक संख्या कहलाती है। आओ आज हम परिमेय और अपरिमेय संख्याओं के बारे में सीखते हैं। उद्देश्य। इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएँगे। अपरिमेय संख्या को परिभाषित करना, यह दिखाने में कि संख्या अपरिमेय है या नहीं। परिमेय संख्याओं और उनके दशमलव प्रसार को बताना। परिमेय संख्याओं को दशमलव प्रसार में परिवर्तित करना। अपरिमेय संख्याओं का पुनर्भ्रमण। हम जानते हैं कि परिमेय और अपरिमेय संख्याएँ मिलकर वास्तविक संख्याएँ बनाती हैं। किसी संख्या को अपरिमेय कहते हैं यदि इसे p बटे q के रूप में नहीं लिखा जा सके, जहाँ p और q पूर्णांक हैं और q बराबर नहीं हो शून्य के। अपरिमेय का अर्थ है जो परिमेय नहीं है। सबसे प्रसिद्ध अपरिमेय संख्या वर्गमूल दो है। अन्य उदाहरण है पाई बराबर तीन दशमलव एक चार एक पाँच नौ दो और शून्य दशमलव एक शून्य एक एक शून्य एक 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 शून्य एक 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 शून्य इत्यादि। अपरिमेय संख्याओं से संबंधित प्रमेय। प्रमेय। मान लीजिए कि p एक अभाज्य संख्या है। यदि p वर्ग a को विभाजित करती है तो a को भी विभाजित करेगी, जहाँ a एक धनात्मक पूर्णांक है। आइए इस प्रमेय को सिद्ध करें। उपपत्ति। पहले हम a का अभाज्य गुणनखंडन करते हैं, जो कि इस प्रकार है। A बराबर P1, P2 इत्यादि Pn तक, जहाँ P1, P2 इत्यादि Pn तक अभाज्य संख्याएँ हैं, परंतु आवश्यक रूप से भिन्न नहीं है।
अतः वर्ग A बराबर P1, P2 इत्यादि Pn तक, P1, P2 इत्यादि Pn तक बराबर वर्ग P1 वर्ग P2 इत्यादि वर्ग Pn तक। अब ये दिया है कि वर्ग A को P विभाजित करती है, इसलिए अंक गणित के आधारभूत प्रमेय के अनुसार P वर्ग A का एक अभाज्य गुणनखंड है। हम पाएंगे कि वर्ग A के अभाज्य गुणनखंड केवल P1, P2 इत्यादि Pn हैं, इसलिए P को P1, P2 इत्यादि Pn तक में से ही एक होना चाहिए। अब चूंकि A बराबर P1, P2 इत्यादि Pn तक हैं, हम कह सकते हैं कि P A को विभाजित करती है। प्रमेय। आइए अब सिद्ध करें कि वर्गमूल दो अपरिमेय है। मान लीजिए वर्गमूल दो परिमेय है। इसका अर्थ है कि ये दो पूर्णांकों p और q के भिन्न के रूप में लिखा जा सकता है। वर्गमूल दो बराबर है p बटे q के। ये समीकरण एक है। हम मान सकते हैं कि p और q में कोई उभयनिष्ठ गुणनखंड नहीं है। यदि कोई उभयनिष्ठ गुणनखंड हो तो हम अंश और भाजक में उसे काट सकते हैं वर्ग करने पर। दोनों पक्षों को हमें प्राप्त होता है दो बराबर है वर्ग p बटे वर्ग q के। ये समीकरण दो है, जो इंगित करता है वर्ग p बराबर है दो वर्ग p वास्तव में चार से विभाज्य होगी। इसी प्रकार वर्ग q और इसीलिए q भी सम होगी। अतः p और q दोनों सम हैं, जो कि हमारी पूर्व मान्यता के विरोधाभासी हैं कि उनका कोई उभयनिष्ठ गुणनखंड नहीं है। दो का वर्गमूल परिमेय नहीं हो सकता।
उदाहरण। आइए अब एक उदाहरण हल करें। सिद्ध कीजिए कि एक बटे वर्गमूल दो अपरिमेय है। उपपत्ति। इसके विपरीत ये मान लीजिए कि एक बटे वर्गमूल दो परिमेय है। यानी हम ऐसे सह अभाज्य ए और बी जिसमें बी शून्य के बराबर ना हो, प्राप्त कर सकते हैं कि एक बटे वर्गमूल दो बराबर हो ए बटे बी के, अतः बी बटे ए बराबर वर्गमूल दो या वर्गमूल दो बराबर बी बटे ए। चूँकि ए बी पूर्णांक है, हम पाते हैं कि बी बटे ए परिमेय है और इसीलिए वर्गमूल दो परिमेय है। किंतु ये इस तथ्य का विरोधाभास है कि वर्गमूल दो अपरिमेय है। हमें ये विरोधाभास अपनी त्रुटिपूर्ण कल्पना के कारण प्राप्त हुआ है कि वर्गमूल दो परिमेय संख्या है। उदाहरण, सिद्ध कीजिए कि सात वर्गमूल पाँच अपरिमेय है। आइए इसके विपरीत ये कल्पना करें कि सात वर्गमूल पाँच परिमेय है। यानी हम ऐसे सह अभाज्य ए और बी जिसमें बी शून्य के बराबर ना हो, प्राप्त कर सकते हैं कि सात वर्गमूल पाँच बराबर हो ए बटे बी के। अतः ए बटे बी बटे सात बराबर है वर्गमूल पाँच के, या वर्गमूल पाँच बराबर है ए बटे बी बटे सात के। चूँकि ए बी पूर्णांक है, इसलिए हम पाते हैं कि ए बटे बी बटे सात परिमेय है और इसीलिए वर्गमूल पाँच परिमेय है। किंतु ये इस तथ्य का विरोधाभास है कि वर्गमूल पाँच अपरिमेय है। हमें ये विरोधाभास अपनी त्रुटिपूर्ण कल्पना के कारण प्राप्त हुआ है कि सात वर्गमूल पाँच परिमेय संख्या है।
अपरिमेय संख्याओं और उनका दशमलव प्रसारों का पुनर्भ्रमण। आप विद्यालय के दिनों से जानते हैं कि परिमेय संख्याओं का दशमलव प्रसार या तो शांत होता है या फिर अशांत आवर्ती। वहीं अपरिमेय संख्याओं में ऐसा नहीं होता। अतः उदाहरण के लिए शून्य दशमलव एक दो तीन, एक दो तीन, एक दो तीन, एक दो तीन इत्यादि। एक दो तीन का अपरिमित आवर्त परिमेय है। वास्तव में ये इकतालीस बटे तीन सौ तैंतीस के बराबर है। वहीं शून्य दशमलव एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ नौ एक शून्य एक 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 दो एक तीन एक चार एक पाँच इत्यादि, जो कि आवर्ती नहीं है, अपरिमेय है। शांत दशमलव। यदि दशमलव के बाद अंकों की संख्या परिमित होती है तो दशमलव शांत होता है। जैसे दो दशमलव पाँच सात, तीन दशमलव एक नौ दो पाँच, शून्य दशमलव तीन तीन तीन, अशांत दशमलव। यदि दशमलव के बाद अंकों की संख्या अपरिमित होती है तो दशमलव अशांत होता है। जैसे दो दशमलव एक तीन सात दो पाँच एक तीन दो एक पाँच इत्यादि। एक दशमलव शून्य एक शून्य शून्य एक शून्य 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 एक शून्य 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 एक शून्य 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 एक इत्यादि। परिमेय संख्याओं और उनके दशमलव प्रसार से संबंधित प्रमेय। मान लीजिए कि x एक परिमेय संख्या है, जिसका दशमलव प्रसार शांत है। अतः x को p बटे q के रूप में व्यक्त करना संभव है, जहाँ p और q सह अभाज्य हैं और q का अभाज्य गुणनखंडन दो की घात n, पाँच की घात m के रूप का है, जहाँ n m ऋणेतर पूर्णांक है। उदाहरण शून्य दशमलव एक आठ तीन सात को निम्न प्रकार भी लिखा जा सकता है। हम जानते हैं कि परिमेय संख्या p बटे q को दीर्घ विभाजन विधि से दशमलव प्रसार में परिवर्तित किया जा सकता है। इस उदाहरण को देखें।
यहाँ हम देख सकते हैं कि p बटे q के रूप की परिमेय संख्या, जहाँ q दो की घात n, पाँच की घात m के रूप का है, को a बटे b के ऐसे तुल्य परिमेय संख्या में बदला जा सकता है, जहाँ b 10 की कोई घात है। इस प्रकार की परिमेय संख्या का एक शांत दशमलव प्रसार होगा। एक अन्य बात ध्यान देने वाली है कि शांत दशमलव प्रसार को अपरिमित शून्यों की आवर्त के रूप में भी देखा जा सकता है। इस स्थिति में शांत दशमलव प्रसार भी आवर्ती होते हैं। प्रमेय। मान लीजिए कि x बराबर p बटे q एक परिमेय संख्या है। Q का अभाज्य गुणनखंडन दो की घात n, पाँच की घात m के रूप का है, जहाँ n, m ऋणेतर पूर्णांक हैं, तो x का दशमलव प्रसार शांत होगा। आइए एक उदाहरण हल करें। दीर्घ विभाजन किए बिना बताइए कि निम्न परिमेय संख्या का दशमलव प्रसार शांत होगा या अशांत आवर्ती होगा। हम इसे निम्न प्रकार लिख सकते हैं। यहाँ q बराबर पाँच की घात पाँच, जो कि दो की घात n, पाँच की घात m, n बराबर शून्य, m बराबर पाँच के रूप का है। अतः परिमेय संख्या तेरह बटे तीन हजार एक सौ पच्चीस का शांत दशमलव प्रसार होगा। प्रमेय। मान लीजिए कि x बराबर p बटे q एक परिमेय संख्या है। Q का अभाज्य गुणनखंडन दो की घात n, पाँच की घात m के रूप का नहीं है, जहाँ n, m ऋणेतर पूर्णांक हैं, तो x का दशमलव प्रसार अशांत आवर्ती होगा। आइए सत्रह बटे आठ का दशमलव प्रसार लिखें। ये दो दशमलव एक दो पाँच होगा। इसी प्रकार पंद्रह बटे सोलह सौ का दशमलव प्रसार शून्य दशमलव शून्य शून्य नौ तीन सात पाँच होगा। क्या आप जानते हैं एल्गोरिथम शब्द नौवीं शताब्दी के फारसी गणितज्ञ अल ख्वारिज्मी के नाम से आया है। यहाँ तक कि अलजेब्रा शब्द भी उनकी लिखी एक किताब हिसाब अल जब्र व अल मुकाबला से आया है।
सारांश। आइए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएँ। मान लीजिए x एक परिमेय संख्या है जिसका दशमलव प्रसार सांत है तो हम x को p बटे q के रूप में व्यक्त कर सकते हैं, जहाँ p और q सह अभाज्य संख्याएँ हैं और q का अभाज्य गुणनखंडन दो की घात n, पाँच की घात m के रूप में है, जहाँ n m ऋणेतर पूर्णांक हैं। मान लीजिए x बराबर p बटे q एक परिमेय संख्या, q का अभाज्य गुणनखंडन दो की घात n, पाँच की घात m के रूप का है, जहाँ n m ऋणेतर पूर्णांक हैं, तो x का दशमलव प्रसार सांत होता है। मान लीजिए x बराबर p बटे q एक परिमेय संख्या, q का अभाज्य गुणनखंडन दो की घात n, पाँच की घात m के रूप का नहीं है, जहाँ n m ऋणेतर पूर्णांक हैं, तो x का दशमलव प्रसार असांत होता है।